हाय व्हाट्सअप एवरीवन, मैं हूं Rimita and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करूंगी After Dark के एपिसोड 11 और 12 को। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this series. अब हम वही पास्ट का हेलुसिनेशन सीन देखते हैं जहां वो बच्चा फिर से होल से झांक रहा था और हमें पता चलता है कि वो लेडी सेक्सुअल अब्यूज की विक्टिम थी और ये सब उसका हस्बैंड उसके साथ कर रहा था। और ये ही नहीं, उसका हस्बैंड उसे एक बॉक्स में बंद कर देता है, जिसके बाद कहानी प्रेजेंट में आती है और हम चाय को देखते हैं जो ओम को कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था, पर ओम उसका फोन पिक नहीं कर रहा था। जिसके बाद वो उसके घर जाता है जहां उसे ऑफ मिलता है। गाइस ये वही सीन है जिसमें ऑफ का कांटेक्ट ओम से नहीं हो पा रहा था और ऑफ भी ओम के घर उसे देखने के लिए आया था, पर ओम वहां नहीं था, जो ऑफ चाय को बताकर चला जाता है। ऑफ के जाने के बाद चाय ओम के घर जाता है और ओम के कंप्यूटर से अपनी सारी चैट डिलीट कर देता है। वहाँ उसे एक एग्जीबिशन का पैम्पलेट मिलता है जो कि होल्स पे थी और उसे ऑर्गेनाइज दाव ने किया था। जिसके बाद चाय भी उस एग्जीबिशन में जाता है। एग्जीबिशन में चाय को दाव मिलती है जो उसे यह बताती है कि उसका इंटरेस्ट इन होल्स में क्यों है। दाव बताती है कि उसे लगता है कि होल्स की दूसरी तरफ एक दूसरी ही दुनिया है और ये शायद एक गेटवे है। चाय ये सब समझ नहीं पाता, पर फिर भी वो ये सब चुपचाप सुनता रहता है। थोड़ी देर बाद उसके पास ओम का फोन आता है और वो भी इसी एग्जीबिशन में था, पर चाय उसे झूठ बोलकर वहां से चला जाता है। इस सीन के बाद चाय को हम एक बार में देखते हैं जहां उसे एक नई लड़की अप्रोच करती है और तभी वहां ओम आ जाता है और ओम उसे लड़कियों की गलत वीडियो बनाने के लिए हमेशा के लिए मना कर देता है और वहां से चला जाता है। जिसके बाद वही लड़की चाय के पास आती है और चाय उसे भी वहीं लेकर जाता है जहां उसने मियाँ को ब्लैकमेल करके बुलाया था। गाइस मियाँ वही लड़की है जिसको हमने इसके पहले के वीडियो में देखा था, जिसको चाय ने ब्लैकमेल किया था और अब इस नई लड़की को वहां ले जाने के बाद वो उसका भी एडल्ट वीडियो बना लेता है और ये सीन यहाँ से शिफ्ट हो जाता है। जिसके बाद नेक्स्ट सीन में हम फिर से पास्ट वाला सीन देखते हैं जहाँ हम चाय का बचपन देखते हैं। हम देखते हैं कि छोटे चाय को उसके पिता फिशिंग पर लाए थे और वहाँ वो उससे कुछ बातें करते हैं और थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि उसके पिता बॉक्स को पानी में फेंक देते हैं। उस बॉक्स में चाय की माँ थी जिसे चाय सिर्फ देख रहा था और कुछ नहीं कर पा रहा था। अब सीन वापस प्रेजेंट में आता है। चाय के पास दाव का मैसेज आता है जो उसे मिलने के लिए बुलाती है। दाव के स्टूडियो पहुंचने के बाद चाय मियाँ का एक लाइव वीडियो देखता है जिसमें वो सुसाइड करने वाली थी, क्योंकि चाय ने उसके वीडियो को ऑनलाइन डाल दिया था, क्योंकि मियाँ ने चाय की बात नहीं मानी थी। और हम देखते हैं कि कमेंट सेक्शन में लोग मियाँ की हेल्प करने की बजाय वो उस वीडियो को देखने की बात कर रहे थे और इसे पढ़कर चाय हंस रहा था। And in reality guys this is the end of humanity, how cheap this people are. इसके बाद वहाँ दाव आ जाती है जो चाय को अपने साथ अंदर ले जाती है और उसके साथ कुछ फोटो खींचती है। फोटोज खींचने के बाद दाव उससे पूछती है कि अगर ओम एकदम से गायब हो जाए तो तुम क्या करोगे, जिसके जवाब में चाय ये कहता है कि वो मूव ऑन कर जाएगा। इसके बाद दाव चाय को उस कलाकासु केव पे ले जाने के लिए कहती है, जिसके लिए चाय हाँ बोलकर वहां से चला जाता है। अब चाय वहां से सीधा उसी बार में जाता है जहां उसे उस नई लड़की ने अप्रोच किया था और आज भी वो वहीं बैठी थी। वो चाय को हाई करती है और यहाँ आता है एक ट्विस्ट, जब बार टेंडर चाय को बताता है कि जिस लड़की ने कल चाय को अप्रोच किया था उसके हस्बैंड ने कल उसका मर्डर कर दिया, जिसे सुनने के बाद चाय वापस वहीं देखता है जहाँ उसे वो लड़की दिखी थी, पर वो वहाँ नहीं थी। और ये देखकर वो सीधा अपने घर जाता है और उस लेडी की वीडियो देखने लगता है जिसके हस्बैंड ने उसका मर्डर कर दिया था, जिसपे सब रेस्ट इन पीस लिख रहे थे। तभी उसके पास ओम के लाइव का नोटिफिकेशन आता है और उसमें हम ओम को नेकेड देखते हैं और उसके हाथ से खून निकल रहा था। हम देखते हैं कि उसने ड्रिल से अपने हाथ में एक छेद कर लिया था और ओम को देख के ऐसा लग रहा था कि उसे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा है। जिसके बाद ओम बोलता है कि अगर तुम्हें दाव चाहिए थी तो तुम बोल देते, और अब ये हाल तुम्हारा ही तोहफा है। और हम देखते हैं कि तभी वो अपने जॉज में ड्रिल से होल कर देता है और चाय बस उसे फोन करता रह जाता है और यहाँ ओम की मौत हो गई थी। इसके बाद हम चाय और दाव को ओम के घर पे जाता देखते हैं, जहाँ चाय ओम के लैपटॉप से उन सारी वीडियोस को डिलीट कर देता है जो उन्होंने बनाई थी। इसके बाद वो और दाव कार में कलाकासु केव की तरफ निकल जाते हैं। रास्ते में दाव चाय से ओम के बारे में पूछती है, लेकिन चाय झूठ बोल देता है कि उसे कुछ नहीं पता। और अब यहाँ दाव उसे उस केव के बारे में बताने लगती है कि उसने उन केव्स के बारे में ये सुना है कि वो एक जादुई केव है जो उस केव के अंदर एक बार जाए और दूसरी तरफ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ ले तो उसकी एक विश पूरी हो जाएगी और वो पास्ट में जाके कुछ भी सही कर सकता है। जिसे सुनने के बाद चाय हंसता है और तभी उसे लगता है कि उसकी कार किसी चीज के ऊपर चढ़ गई है, पर वो उसका वहम था। और हमें दाव थोड़ी अजीब दिखती है। थोड़ी देर बाद वो दोनों उस केव के पास पहुंच जाते हैं, जहां हम केव के एंट्रेंस पे नो एंट्री का बोर्ड देखते हैं, पर वो दोनों फिर भी उस केव के पास जाते हैं और उस केव के पास जाके खड़े हो जाते हैं। दाव अब चाय को वहाँ उस केव के बाहर आंख बंद करके केव की आवाज़ सुनने के लिए कहती है और चाय भी वैसा ही करता है और अपनी आंख बंद करके उस केव की आवाज़ सुनने की कोशिश करता है, लेकिन चाय को बेल अपने सामने उस केव में खड़ी दिखती है, जिसे देखकर चाय डर जाता है और अपनी आंखें खोल लेता है। पर दाव उसे फिर भी आंखें बंद करने के लिए कहती है, लेकिन चाय को फिर भी बेल दिखती है, जिससे वो काफी डर जाता है। अब दाव उस केव की पिक्चर्स खींचने लगती है। यहाँ दाव चाय को उस केव के बारे में बताती है कि अगर वो केव की दूसरी साइड से निकल गए तो उनकी एक विश पूरी हो जाएगी। वो चाय को बताती है कि वो समय में पीछे जाके कुछ बदलना चाहती है और यही उसकी विश है। और अब वो चाय से उसकी गर्लफ्रेंड यानी बेल के बारे में पूछती है कि क्या बेल के सुसाइड से चाय का कोई भी लेना देना नहीं है। लेकिन चाय काफी डर गया था। वो कहता है कि उसे कुछ नहीं पता। वो स्मोक का बहाना करके वहां से चला जाता है। अगले सीन में हम उन्हें दाव के घर के नीचे देखते हैं। दाव चाय को अपने घर में बुलाती है और चाय उसके साथ चला जाता है। दाव का घर एक लग्जरी अपार्टमेंट था जहां काफी लाइटिंग थी और एक बी हाइव की तरह कुछ कैमरेज लगे हुए थे। घर पहुंच के दाव चाय के सामने ओम से बात करती है और चाय को बताती है कि ओम थोड़ी देर में वहां आने वाला है, जिसे सुनकर चाय थोड़ा टेंशन में आ जाता है क्योंकि ओम ने उसके सामने ही सुसाइड किया था, तो दाव ओम से बात कैसे कर सकती है। पर चाय उसे कुछ भी नहीं बोलता।
दाव के जाने के बाद चाय सामने के टीवी पे अपनी खुद की करंट रिकॉर्डिंग चलती हुई देखता है, जिसे देखकर वो डर जाता है। जहां वो रिकॉर्डिंग में देखता है कि जैसी मूवमेंट वो कर रहा था वैसी ही मूवमेंट स्क्रीन पे नजर आ रही थी। लेकिन थोड़ी देर बाद वहां दाव आती है जिसने एक वाइट कलर की ड्रेस पहनी हुई थी और गाइस ये ड्रेस पहले एपिसोड की वाइट ड्रेस वाली गर्ल्स की ड्रेस से मिलती थी। अब दाव चाय को एक फ्रूट खाने के लिए देती है और बातों बातों में उसके पास आकर उसे किस करने वाली थी, पर वो उसकी गर्दन पे इंजेक्शन लगा देती है। इंजेक्शन लगाने से चाय की पूरी बॉडी सुन्न पड़ जाती है और वो एक जिंदा लाश की तरह जमीन पे गिर जाता है। जमीन पे गिरने के बाद दाव टॉर्चर करने का सामान लेके आती है, जिसमें वो सबसे पहले चाय को उसी तरह टॉर्चर करती है जिस तरह उसने बेल को टॉर्चर किया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि दाव चाय के हाथ पे ड्रिल मशीन से छेद कर देती है। वो चाय को बताती है कि वो भी चाय की वीडियो बनाकर डार्क रूम में डालेगी और डार्क रूम वेबसाइट में व्यूअर्स एडल्ट वीडियो को नहीं, ऐसी वीडियो को ज़्यादा पसंद करते हैं जिसमें खून खराबा हो। और थोड़ी देर बाद दाव चाय के सीने पे चार होल्स कर देती है, जिसके बाद वो वहां से कुछ सामान लेने के लिए बाहर जाती है। इतने में मौका देखकर चाय एक सीजर उठा लेता है और जैसे ही दाव उसके पास आती है वो दाव की गर्दन पे उस सीजर को मार देता है और दाव ऑन द स्पॉट मर जाती है। अब चाय वहाँ के गेट को खोलने की कोशिश करता है, पर तभी हम देखते हैं कि दाव उठ जाती है और वो चाय को बताती है कि वो वहाँ से भाग नहीं सकता। और हम देखते हैं कि दाव के चेहरे पे काफी सारे छेद हो जाते हैं, लेकिन चाय किसी तरह वहाँ से गेट खोलकर भागता है। भागते भागते वो पुलिस को कॉल करने की कोशिश करता है, पर वो नहीं कर पाता। भागते भागते उसे एक जगह टीवी स्क्रीन दिखती हैं, जहां दाव पूछती है कि क्या तुम अब मुझसे प्यार नहीं करते। और फिर हम देखते हैं कि चाय के अभी तक के सारे बुरे काम स्क्रीन पे दिखते हैं, यानी बेल को टॉर्चर करना, मियाँ की वीडियो बनाना और ऐसे कई सारे काम। हम यहाँ देखते हैं कि चाय कहता है कि इस तरह के लोग ही जिम्मेदार हैं। वो कहता है कि अगर वो उसकी ज़िंदगी में ना आते तो वो ये सब कभी नहीं करता। वो कहता है कि तुम नहीं जानती कि मैंने क्या फेस किया है। आखिर दाव के पास्ट में ऐसा कुछ तो राज छिपा है जिसकी वजह से ये सब वो कर रहा है। हम देखते हैं कि चाय को मियाँ और बेल की आवाज़ें सुनाई देती हैं, जो चाय से पूछती हैं कि क्या अब चाय उनसे प्यार नहीं करता। तभी वहाँ दाव आ जाती है जो चाय के मुंह पे वॉमिट कर देती है और चाय बेहोश हो जाता है। और जब चाय को होश आता है तो वो बिल्कुल सही था, उसे कोई भी इंजरी नहीं हुई थी। जिसके बाद हम देखते हैं कि चाय सारी हार्ड डिस्क को बेसिन में डुबा देता है। एंड सीन में हम चाय को कलाकासु केव में देखते हैं। ये वही सीन है जहां पिंक ऑफ से मिलने उस केव में आई थी। और बस ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है। दोस्तों I know आप में से बहुत से लोगों के लिए ये सीरीज बहुत कंफ्यूजिंग है, लेकिन इसके एंड के एपिसोड में ये सारी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। तो इसके एंड के एपिसोड यानी कि थर्टीन एपिसोड के लिए वेट ज़रूर कीजिएगा, जहां पे आपको अपने सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। मैं मिलूंगी आपसे अगले video में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.